Hello everyone, welcome to Goldys Tasteful Kitchen. Winter आ गई हैं तो मक्की का आटा हम जरूर यूज करेंगे और आज हम बना रहे हैं मक्की के आटे से मूली के परांठे। तो ये हमने एक कप मक्की का आटा लिया है और ये मैंने थोड़ा सा इसका पानी निकाला है, बहुत ज्यादा नहीं। आधा कप मूली ले ली है ग्रेट करके, दो टेबलस्पून दो से तीन टेबलस्पून हरा धनिया धो के बारीक काट लिया है, आधा चम्मच नमक लिया है, स्वाद के अनुसार आप ले सकते हैं। वन फोर्थ टीस्पून हल्दी है, वन फोर्थ टीस्पून अजवाइन है, टू पिंच हींग है। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं बनाना। बहुत आसान तरीके से ये बन जाएगा मूली का पराठा, यमी यमी मूली का पराठा। तो पहले हम इसको मिक्स करेंगे बहुत अच्छे से ना, इसको ऐसे मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो ग्रीन चिली डाल सकते हैं या रेड चिली डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि बच्चे नहीं खाते इसलिए। और ये हमने बिल्कुल बहुत तेज गर्म पानी लिया है, इसको हम थोड़ा थोड़ा डालेंगे, थोड़ा थोड़ा डाल के ना मिक्स करेंगे। काफी तेज गर्म पानी है ये। तो पहले आप जब शुरू में ट्राई करें ना तो एक कप आटे से ही करें। अब हम इसको अच्छे से थोड़ा डाल के ही अच्छे से मथेंगे। जितना अच्छा ना आटे को मसलेंगे ना उतना ही आटा अच्छा होगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। और ये विंटर वाली रेसिपी जरूर ट्राई कीजिए। इस समय आपको मक्की का आटा, बाजरे का आटा जरूर खाना चाहिए सर्दियों में। अब हम इसको हाथ से अच्छे से मथ लेंगे। और ये देखिए मैंने स्लैब साफ करके इसको स्लैब पर निकाल लिया और अच्छे से ऐसे मसल मसल के ना दो से तीन मिनट हो गए हैं मुझे इसको करते हुए और आटा अच्छे से जुड़ गया है। देखिए, तो आपको जितना अच्छा आप ऐसे मसलेंगे ना उतनी ही अच्छी रोटी बनेगी। तो आप देख सकते हैं, ये देखिए आटा जो है बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। तो हमें ऐसे ही तैयार करना है। और जब हम रोटी बनाना शुरू करें तो एक लोई जो जितना हमें तोड़ना है ना उसको भी एक बार ऐसे ऐसे हाथ से मसल लें। और ये जब चिकना हो जाए अच्छे से फिर इसकी आप बनाएं लोई। स्लैब को हमने अच्छे से साफ कर लिया था। अब ये थोड़ा चिपका चिपका क्योंकि आटे की वजह से है, तो ये हमने कर लिया इसको तैयार। ऐसे हमारी लोई बन जाएगी। अब हम थोड़ा सा सूखा मक्की का आटा लगाएंगे और इसको हाथ से ही ऐसे बढ़ाएंगे।
थोड़ा थोड़ा गोल करते जाएंगे, पहले हाथ से ऐसे बढ़ाते जाएंगे। बहुत आसान तरीका है, आराम से बन जाता है। थोड़ा सूखा आटा डस्ट करेंगे और हल्के हाथ से बे, बेलन से चलाएंगे। इस तरीके से देखिए कितने आसानी से बनता जा रहा है। आपके किनारे अगर थोड़े से ऐसे होते हैं आप ऐसे कर लीजिए। ना ज्यादा मोटा बनाना है हमको इसको, ना पतला। तो ये देखिए हमारी जो ये रोटी है वो।